हेलो व्यूअर्स, आज हम बनाएंगे 12 फ्लेवर्स की बहुत ही tasty और unique dairy milk chocolate recipes. आप भी महंगी महंगी chocolates बाज़ार से ख़रीदना बंद कर दीजिए और घर पर ही ये यूनिक फ्लेवर्स ट्राई कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो Like, Share और Subscribe कर दीजिएगा। डिफरेंट flavoured chocolates बनाने के लिए सबसे पहले हम dairy milk को मेल्ट कर लेंगे। पैकेट को मैंने बॉइलिंग वाटर में डाल दिया था कुछ सेकंड्स के लिए और उसके बाद देखिए ये बिल्कुल अच्छी तरीके से मेल्ट हो गया है। अब यहाँ पे मैंने chocolate का मोल्ड लिया है फ्लावर शेप का। आप कोई भी दूसरा शेप जो भी अवेलेबल है मार्केट में वो ले सकते हैं, या फिर आपको बाज़ार में नहीं मिल रहा तो फिर अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट ऑनलाइन कोई भी शॉप से ले लीजिए। अब सबसे पहले एक पतला सा लेयर हम इसमें dairy milk का लगाएंगे। तो यहाँ पे हमारा सारा बेस रेडी हो गया है chocolates का। अब चलिए इसमें डिफरेंट फ्लेवर्स रखते हैं। तो सबसे पहले वाले इसमें मैंने रख दिया है बादाम का टुकड़ा। उसके बाद वाले हिस्से में मैंने एक काजू का टुकड़ा रख दिया है। अब थर्ड वाले इसमें गया दो पिस्ता के टुकड़े। फोर्थ वाले इसमें हम डालेंगे किशमिश। जी हाँ, हम इसे ड्राई फ्रूट से भर देंगे ताकि ये हेल्थ के लिए भी अच्छा रहे। फिफ्थ वाले मोल्ड पे मैंने डाल दिया है वॉलनट्स। सिक्स्थ वाले के लिए मैंने यहाँ पे dairy milk शॉट डाल दिया है। आप चाहे तो इसकी जगह जेम्स भी यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे मेरे पास एक जली chocolate था फलेरो, वो डाल देंगे सेवेंथ वाले इसमें। एट्थ वाले के लिए हम थोड़ा एक्सपेरिमेंट करेंगे। यहाँ पे मैंने पल्स chocolate ले लिया है, तो यहाँ पे दो chocolates लिए हैं और इसे अच्छी तरीके से हम कूट लेंगे। आप चाहे तो इसे ग्राइंडर के जार में भी पाउडर बना सकते हैं। एकदम पाउडर इसे नहीं बनाना है, हल्का हल्का दरदरा रखिए। अब नेक्स्ट वाला जो हमारा chocolate है ना, उसमें हम ये पाउडर ऐड कर लेंगे बीच वाले लेयर में। इसका टेस्ट तो एकदम बढ़िया खट्टा मीठा अलग ही आता है। नाइन्थ वाले के लिए मैंने यहाँ पे बटर टॉफ़ी ले लिया है। आप कोई भी बटर टॉफ़ी ले लीजिए या फिर एक्लेयर भी ले सकते हैं। अब ये थोड़ा बड़ा पीस हो गया था इसलिए मैं इसे आधा टुकड़ा पे डिवाइड कर लूँगी और फिर रख दूँगी बीच में। टेंथ वाले लेयर के लिए मैंने एक छोटा सा केक का टुकड़ा रख दिया है बीच में। इलेवेंथ वाले लेयर के लिए मैंने यहाँ पे वेफर बिस्किट्स ले लिए हैं और उसका एक छोटा टुकड़ा रख देंगे। बिल्कुल पर्क और मंच के जैसा टेस्ट करेगा। अब यहाँ पे मैंने वीट के क्रिस्पीज़ ले लिए थे, यानी कि कुरमुरा ले लिया था, उसे तोड़कर डाल देंगे बीच में। ये हो गए हमारे ट्वेल्व फ्लेवर्स और बचे हुए में सेम लेयर फिर से रिपीट कर दूंगी काजू, बादाम और शॉर्ट्स का। अब इसे हम फिर से dairy milk से कवर कर लेंगे। अगर आपके पास कोई दूसरा मिल्क या डार्क chocolate है उसे भी आप मेल्ट करके यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। कोई भी ओकेजन हो, ये यूनिक फ्लेवर के chocolates ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I am sure आप सबको बहुत पसंद आएगा।
अच्छे से chocolate से ऊपर का लेयर कवर कर दीजिए ताकि वो जो नीचे का हिस्सा है ना, जो हमने अंदर छुपाया है चीज़ें, वो दिखे ना और ये एक सरप्राइज़ एलिमेंट रहे लोगों के लिए। फाइनली सारे जो लेयर्स थे वो मैंने भर दिए हैं chocolate के और अब अच्छे से पहले तो इसे टैप कर लेंगे ताकि कोई एयर बबल ना रहे। अब आप इसे कम से कम दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। चलिए एक एक करके हम इसे डीमोल्ड करते हैं। देखिए कितना प्यारा लग रहा है हमारा chocolate. तो कोई फेस्टिवल हो, बर्थडेज हो, चिल्ड्रन डे, इस recipe को ट्राई करना तो बनता है। इसे कलरफुल पेपर से रैप करके गिफ्ट भी दे सकते हैं।